बेसिक इकोनॉमिक्स है कि जब ज़्यादा कॉम्पिटिटर सेम चीज़ प्रोवाइड करने लगते हैं तो सप्लाई बढ़ जाती है और डिमांड गिर जाती है। डिमांड गिरेगी तो ऑब्वियसली प्राइस भी गिरेगा। दूसरा रीज़न है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स। दुनिया के ऑलमोस्ट सारे बड़े कार मैन्युफैक्चरिंग ब्रांड्स ने सोच लिया है कि वो सिर्फ इलेक्ट्रिक कार्स बेचेंगे 2030 से। जैगुआर को थोड़ी जल्दी है, ये वाला ब्रांड 2025 से ऑल इलेक्ट्रिक हो जाएगा। ऑडी 2033 से, रोल्स रॉयस भी 2030 से, कैडिलैक भी 2030 से और मर्सिडीज़ भी 2030 से सारे बड़े मार्केट्स में सिर्फ इलेक्ट्रिक व्हीकल्स बेचेगा। मर्सिडीज़ सिर्फ उस जगह पेट्रोल व्हीकल्स बेचेगा जहां प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं होगा ईवीज़ की चार्जिंग के लिए। तो इन सब बातों को ध्यान में रख के मोहम्मद बिन सलमान ने बनाया है सऊदी विजन 2030। जैसे मैंने बोला था कि the line Saudi vision 2030 का टॉप प्रायोरिटी प्रोजेक्ट है। saudi arabia के किंगडम में Neom नाम के शहर में रेड सी के बाजू में एक 170 किलोमीटर की लंबी लाइन बनाई जाएगी। इसका नाम होगा the line. पूरी neom city का टोटल एरिया की बात करें तो ये 26,500 स्क्वायर किलोमीटर्स का होगा, जो कि न्यूयॉर्क सिटी से 33 टाइम ज़्यादा बड़ा है। 170 किलोमीटर के डिस्टेंस के साथ ये सिटी 500 मीटर लंबी और सिर्फ 200 मीटर चौड़ी होगी। लाइन सिटी में 100% रिन्यूएबल एनर्जी का यूज़ होगा। इसका मतलब 170 किलोमीटर में कोई भी कार या बाइक यूज़ नहीं होगी। लाइन सिटी के तीन लेयर्स होंगे, या तो आप इसको तीन फ्लोर्स भी बोल सकते हो। फर्स्ट फ्लोर पर गार्डन्स होंगे, नेचर को प्रमोट किया जाएगा और लोग इधर सिर्फ पैदल चलेंगे। सेकेंड फ्लोर पर ऑफिसेज होंगे, बिजनेस होंगे, मॉल्स वगैरह होंगे और शायद लोगों के रहने के लिए घर भी सेकेंड फ्लोर पे ही हो, वो फर्स्ट या सेकेंड में होंगे। और थर्ड फ्लोर पर स्पीड होगी। इधर 100% पब्लिक ट्रांसपोर्ट का यूज़ किया जाएगा। आपको हाई स्पीड मेट्रो और हाइपर लूप्स मिल जाएंगे, जिसके मदद से आप सिटी के एक एंड से दूसरे एंड तक सिर्फ 20 मिनट में ट्रैवल कर पाओगे। इसके साथ सारी एसेंशियल आइटम्स और ज़रूरी चीज़ें जो आपकी डेली लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सब आपको सिर्फ 5 मिनट की दूरी पर मिलेगी, जैसे hospital, schools, malls, entertainment arenas जैसे थिएटर, अम्यूज़मेंट पार्क वगैरह, ऑफिसेज एक्सेट्रा। ये सारी चीज़ें आपको सेकेंड फ्लोर पर मिलेगी। इस लाइन में दो सोलह सौ फीट लंबी बिल्डिंग भी बनाई जाएगी और टूरिज़्म को और ज़्यादा बूस्ट करने के लिए रेड सी के 50 से ज़्यादा आइलैंड को लग्जरी रिसोर्ट्स में कन्वर्ट किया जाएगा। इस लाइन सिटी का लोकेशन ऐसा रखा गया है कि Neom से 40% ऑफ द वर्ल्ड बहुत ही ईजिली एक्सेसिबल होगा। आप दुनिया की कोई भी मेजर कंट्री या सिटी से एक डायरेक्ट फ्लाइट लेकर Neom पहुंच जाओगे और वो भी सिर्फ 6 घंटे या उससे कम टाइम में। ये इजिप्ट के बॉर्डर के पास होगी तो रेड सी के ऊपर से एक ब्रिज बनाया जाएगा जो saudi arabia और इजिप्ट को कनेक्ट करेगा। लाइन सिटी सेल्फ सफिशिएंट होगी, मतलब ये लोग खुद का खाना खुद ही प्रोड्यूस करेंगे और खुद का पानी भी खुद ही प्रोड्यूस करेंगे डीसलाइनेशन मेथड से। अब इसको रियलिस्टिकली देखें तो दिल्ली दूर है वाला सीन लगता है, क्योंकि एट प्रेजेंट saudi arabia अपना 80% ऑफ द खाना बाहर की कंट्रीज से इंपोर्ट करता है और पानी की बात करें तो इनका खुद का कोई रिवर नहीं है। सऊदी अपनी 50% of the water needs desalination के थ्रू पूरी करता है और बाकी की माइनिंग वगैरह से।
इनका प्लान है कि Neom की 100% वाटर नीड्स डीसलाइनेशन के ज़रिए पूरी की जाए। बेसिकली ये लोग एक बहुत बड़े स्केल पर सी वाटर को अपने बहुत बड़े सोलर डोम में स्टोर कर लेंगे। फिर एक प्रोसेस होगा, उसको आप एक बेसिक बॉइलिंग प्रोसेस से कंपेयर कर सकते हो, जिसके ज़रिए पानी अलग कर दिया जाएगा और वेस्ट जैसे वेपर वगैरह अलग कर दिया जाएगा और फिर पीने का पानी प्रोड्यूस हो जाएगा।
Fresh water to reservoirs and irrigation channels.
ये लोग को अपना खुद का मून भी चाहिए तो ये लोग आर्टिफिशियल मून भी बनाएंगे और robots वगैरह भी। कुछ लीक इन्फॉर्मेशन की माने तो ये लोग फ्लाइंग कार्स भी बनाएंगे और आर्टिफिशियल रेन का भी इंतज़ाम करेंगे सीडिंग टेक्नोलॉजी के थ्रू। अब हमें साईफाई मूवीज़ में बताया जाता है कि अगर हम robots पे और एआई पे ज़्यादा डिपेंडेंट हो गए तो क्या ही हो सकता है। यहाँ दुनिया के माहिर और टैलेंटेड लोगों को बुलाया जाएगा कि आओ भाई हमारे इधर आके अपने करतब दिखाओ। इसके वजह से 2030 तक 3,80,000 से ज़्यादा जॉब क्रिएट किए जाएंगे। ये 90 लाख लोगों के लिए रहने का परमानेंट घर भी होगा। लाइन एक ग्लास वॉल से ढकी होगी और लीनियर बनाने की वजह यह है कि इनकी स्पेस भी बचेगी। इनकी प्लानिंग के हिसाब से 2025 तक कुछ होटल और सर्विसेज खुल जाएंगी Neom में, लेकिन फुली ऑपरेशनल तरीके से ये 2030 तक ही खुलेगा। The line project का टोटल कॉस्ट आता है 500 बिलियन डॉलर्स, मतलब कि 50,000 करोड़ डॉलर्स। आपको क्या लगता है कि ये सिटी ह्यूमंस की सबसे बड़ी अचीवमेंट्स में से एक होगी या ह्यूमंस के सबसे बड़े फेलियर्स और डिज़ास्टर्स में से एक? आप comment करके ज़रूर बताना। इस Video के लिए इतना ही दोस्तों। ऐसे और क्यूरियस टॉपिक्स पर वीडियोस देखना चाहते हो तो सब्सक्राइब कर दो, और आप मुझे कुछ टॉपिक सजेस्ट करना चाहते हो तो comment में बता देना, मैं बनाने की पूरी कोशिश करूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट Video में, बाय।